करेंगे दुर्गों किताब से दुर्ग से हमारी समवाता था सुबोत तीवारी हमारे साथ जुड़ चुके हैं सुबोत जी आज क्या क्या खबर दिन में जीले में सुर्खियों में बनी रहेंगी सेविणन जी लोग सबस चुनाओं की तैयारी को लेकर भारते जन्ता पार्टी और कॉंगर्स पार्टी दोनों ही लग चुके हैं अगर भारते जन्ता पार्टी के बारे में बात करें और इस लोग सबस चुनाओं में अपने मतादिकार का परयोग करताएंगे तो ऐसे लोगों को दिजाने के लिए भारते जन्ता पार्टी ने एक मोहिन चला रखी है जिसके तहत वे उन्हें केंदर सरकार की योजनाओं और प्रते सरकार के प्रक्रियाओं यनि के काम करने के तो तरीके के बारे में बताएंगे दूसरी बड़ी बात है कि कॉंग्रेस पार्टी ने एक गरतन प्रियाथर का योजन किया है जिसमें पूर्व मुख्यमंतरी स्पीयम भुपेश्ट मगेल महा समुझ के भावर पूर्टे उसमें कामिल होंगे उस गड़तन प्यात्रा के दौरान यहाँ बताया जाएगा कि किस तरीके से बार्टी जनता पार्टी अलोक लुबाने वादों को को लेकर राज़ेश्ट में काबिस तो हो जाती हम अगर वादे पूरे नहीं करती उसमें तमाम तरह जड़तन के प्रयोग जांता है उन्हें उनके मतादिकार के प्रयोग की जानकारी भी दी जाएगे और यहां तरह परेटन की बात नहेंगार तो परेटन को लेकर पहले ही फर्ला फूला है यहां तमाम से परेटन घस्र कुरे। दूशहिपने बाया परेट थैस्रों के दर्शन करते हैं और आनंदित हो जाते हैं। दूसरी बड़ी बड़ी बात है कि राज्य शाजन्दारा ज्यारी निर्देश जो हैं उसके तहट सारजनिक वित्रण प्रणाली के तहट जो राशन कार्ड होते हैं उनके नवीनिकरण की सप्रिया शुरू हो रही है आज सेजस में बताया जा रहा है कि लगभग 24,500 जो मंदिर दर्शन करने जाएंगे इसके तैयारी भारते जंदा पार्टी ने कर ली है इसके पहले उन्हें पंजियन कराना आवच्छे होगा बीजेपी का रहले में पहुंच कर वे वाजपाद और न्यूक्त जो पतादिकारी हैं उनके पास अपना नाब बता अधार कार्ट वगला जमा करेंगे और बहुती कम शुल्क में बहुती कम शुल्क में मातर चाउदास और रुपए शुल्क में वे आयोध्या दर्शन करके आएंगे सांतियास पास के मंदिरों का भी भर्मण कर पाएंगे यह चार दिनों की यात्रा होगी उसके बाद 19 तारी को दूतरी जो यात्रा है वो रावाना होगी और तीसरी बात चरहें विश्वद्यालय अनुदान आयोग की तिमनन जी बड़ी बात है कि विश्वद्यालय अनुदान आयोग के दोरा एक रिपोर्ट जारी किया गया है जिनके तहत बता जा रहा है कि जो हेमचन विश्वद्यालय दु लोग आयों कि न्युक्षे कर ली जाने चाहिए थी ये टेवरंटी जी सुबो जी तमाम जानकारियों के लिए आपका धन्यवाद